असलाम अलेकूम आजीज तल्बा उतालेबाद हमें इस धर्ती याने जमीन पर जिन्दा रहने के लिए बहुत सारी वस्तों और चीजों की अवशक्ता पड़ती है जैसे हमें सास लेने के लिए हवा की अवशक्ता पड़ती है अगर प्यास लग जाए तो पानी के अवशक्ता पड़ती है और भूग लग जाए तो खानी के अवशक्ता पड़ती है इस तरह अगर इसी समय हम बीमा हो जाए तो इलाज की अवशक्ता हमें पड़ती है तो प्यारे बच्चो अगर जिस वक्त हम खाना खाते है उस वक्त हमारे खाने में बहुत सारी सबजिया होती है अलग-अलग परकार के अनाज होते है इसमें चावद, गेहु, जवार होते है गेहु, चावद, ये जवार हमें किसान रात दिन खेतों में महनत करके हम तक पहुचाते हैं जैसे कि आप पीछे स्क्रीन पर देख रहे हैं इस तरह से किसान रात दिन महनत मुशक्कत करके हम तक ये फसले पहुचाते हैं खेतों में तरह तरह की फसले होती है, जिसमें एक फसल धानकी भी होती है, तो चलिए बच्चों, आज हम आपकी इस छटी कक्षा से दूसरी एकाई से बाली ये धानकी इस पार्ट को पड़ेंगे.